राम मंदिर में जो भगवान राम के बाले रूप की प्राण प्रतिष्ठा होनी है उसके नीचे श्री राम यंत्र रखा जाएगा कुछ इस तरीके की मूर्ती के नीचे ये जो श्री राम यंत्र है इसे प्रतिष्ठित किया जाएगा प्रतिष्ठा चल लही है उसी पर भगवान के जो तयार किये गए विग्रह है उनकी प्रतिष्ठा होगी और अस्थापित होगी हमारे यहां शास्त्र का विधान है कि राजा में देवताओं की प्रतिष्ठा है और भारत वरश के बरतमान की परिस्थिती में भले ही प्रजातंत्र है लेकिन मोदी राजा के पतपर विद्वान है भले ही वो अपने को सेवक कहें और राजा के पतपर विद्वान होने से सार प्रान प्रतिष्ठा नए राम मंदिर में जो भगवान राम के बाले रूप की प्रान प्रतिष्ठा होनी है उसके नीचे श्री राम यंत्र रखा जाएगा और उस श्री राम यंत्र का जो पूजन है, जो पृतिष्ठा के लिए जो पूजन है, वो इस वक्त आयोध्या में चल रहा है, कई जो संत हैं, ब्रामण हैं, वो उस यंत्र की, श्री राम यंत्र का पूजन और पृतिष्ठा के लिए उसकी जपों का पाठ कर रहे हैं, और सा साथ अगर पीछे आपको दिखाई दे तो भगवान राम का वो बाल लिरूप आपको दिखाई देगा कुछ इस तरीके की मूर्ती के नीचे ये जो श्री राम यंत्र है इसे पृतिष्ठित किया जाएगा ये पूरा का पूरा प्रान प्रतिष्ठा है क्या और ये जो श्री राम यंत्र की प्रतिष्ठा होगी ये क्या है हमें बताएंगे डॉक्टर रामानंद जी महराज जो की इस पूरे पूजन को उनके ही देखरेक में उनके द्वारा किया जा रहा है तो महराज जी आपका स्वागत है यूपी तक पर और ये जो पूजन हो रहा है इस वाक्त श्री राम यंत्र का और वाले रूप जो भगवान का दिख रहा है जो मंत्र हैं ये क्या है हमारे यहां शास्त्री विधान है कि यंत्र पर देवता की प्रतिष्ठा होनी चाहिए तो जैसे मंत्रा धीनम ही देवता देवता मंत्र के अधीन होता है और साथ ही यह भी कहा गया है यंत्रा ध्रिष्ठित देवता यंत्र पर देवता की प्रतिष्ठा होगी अर्चा बिग् सब के लिए सुलम हैं और वह शी राम के जितने मंत्र और उनकी बिधी है वो यंट्र में अक्षर के रूप में प्रतिष्थ है और उसी अक्षर में यंट्र के दिख रहा है वो तांबे का जैसा बना हुआ है तो वो यंत्र एक्चुल में है क्या मिला उस यंत्र को अगर हम आम लोगों को समझाना चाहें आम आदमी उस यंत्र को समझना चाहें तो जो यंत्र जिसकी प्रतिष्ठा हो रही है जिसकी पूजन हो जिसका पूजन चल रहा है वो है क्या? वो यंत्र एक तो तावे का है, प्रायहुसमे अश्टधातू का मिश्रण है, लेकिन तामर प्रधान है और जैसे कोई भी व्यक्ति बोलता है तो एक एक अक्षर का उसमें महत्व है, हर अक्षर का, दिर्ग, हरश्व का, तो उसी तरह से यंत्र में भगवान श्र राम के मंत्र और उनकी जितनी जो है तांत्रिक पूजा की विधियां हैं बैदिक पूजा की विधियां वो सारे अक्षर यंत्र पर प्रतिश्चित किये जाते हैं और उसे यंत्र की विशिष्ट प्रकार से पूजा करके उसमें प्राण का आधान किया जाता है और उस पुरी भगवान के सुदर्शन चक्र पर प्रतिश्थित है लेकिन भगवान का स्रीविग्रह श्रीराम यंत्र के उपर प्रतिश्थित होता है और होगा उसी लिए उसे यंत्र की पूजा है क्योंकि यंत्र पर ही प्रतिष्ठा का विधान है शास्त्र में क्योंकि एक एक अक्षर जैसे कोई भी गया ओम उच्यारन करता है भगवान का कोई राम जी के मंत्र का ओम राम रामाय नमह कहता है कोई श्री राम जै राम जै जै बोलता है तो सारे अक्षर उस यंत्र में विद्धिमान है और उनकी शक्ति उनका देवता उनका रिशी उनका स्वरूप अक्षर में विद्धिमान होता है अब इसके आगे का कारिक्रम क्या है इसका अब इस यंत्र में प्राण प्रतिष्ठा का कारिक्रम हुआ है और नित्य पूजन होता है वही पूजन आज से विशे सुरूप में चल रहा है और जब भगवान के वहां अंदर प्रवेश होगा तो इसके उपर उनकी प्रतिष्ठ यह उस गर्भग्रिव में कब जाएगा यह गर्भग्रिव में हमको अंदजा है कि कल प्रतिष्ठा इनकी गर्भग्रिव में जाएंगे फिर भगवान के अन्य पूजन के कारकरम होंगे यंत्र की पूजा के ऊपर ही भगवान का बिग्रह पदारा जाएगा तो कल से ही इनका पूजन वहां विशेष रूप से यहां तो नीमी तो होता था आज विशेष पूजा करके कल वहां पदार जाएंगे आप तो उस पूजा समीती के अध्यक्ष भी हैं सदसे हैं सदसे रहे हैं तो अगर हम समझें कि अब आज के बाद से जो पूजन शुरू हो गया वहां वो कौन-कौन सा पूजा है जो अब करमवार शुरू हो गया है और कैसे चलेगा उसमें पूजा के क्रम में जैसे प्राता भगवान के उत्थापन के बाद भगवान गोदान करेंगे गजदर्शन होता है हाथी का दर्शन और उसके गोदान के बाद भगवान का मंगला आरती होगी पूजन असनानादी करके फिर शिंगार आरती होगी शिंगार में भगवा पुलते हैं उसको गोष्टी भगवान को भोग लगाई जाती है फिर उनके बार्मी की रामाएंड के पाठ और बेदों के मंत्रों का पाठ और लोगों का दर्शन स्रिंगार आरती के बाद सुलब हो जाता है बारह बजे भगवान का राजभोग लगेगा जो राजा अधिराज है उसके अनुसार भोग दिव्य सुवरन में या रजत में पात्र में लगेगा फिर एक घंटे या 45 मिनिट तक मंदिर बंद रहेगा भगवान पाएंगे और पाने के बाद फिर शब को दर्शन होगा उसी खोला जाएगा फिर भगवान की आरती होगी उसको उठापन बोलते हैं और उठापन आरती के बाद उनको कथा बारता के माध्यम से सास्त्रों का श्रवन कराएगा नाम संकिर्तन होगा और वो फिर बाग में जब ही तैयारी चल लही है वहां सुंदर उपवन है उपवन मे जाने के लिए जो भगवान के विशेस करके उत्सो विग्रह है उनी की प्रदक्षिना होगी वो जाएंगे वहां जो संगीत के विशिष्ट बिद्वान है वो भगवान श्री राम से संबंधित भक्ती के गीतों का गायन करेंगे उनकी बंदना की जाएगी उनकी मंदिर की प्रतक्षिना होगी डेली जैसा विधान बन पाएगा फिर साइंकाली इन दिन डूबने समय में आरती और फिर शेन आरती ये विधान अब हम महराज रामान्दास जी से एक चीज और जानेंगे और वो ये कि प्रधानमंत्री मोदी जब उस प्रान-पुजा में जजमान होंगे तो वहाँ के कारिक्रम क्या होंगे वो विधी विधान क्या होंगे महराजी आप जरा समझाएं कि प्रधान मंत्री जब पहुंचेंगे 22 तारिक को तो क्रमवार किस तरीके के ये विधी विधान पूजा के होंगे और प्रधान मंत्री उसमें क्या क्या करेंगे पूजन के क्रम तो कल से प्रारंब हो गए हैं और पाठ आदिक का क्रम वैदिक मंत्रों का वेदों का वो चल ही रहा है मोदी जी आएंगे जो जो भगवान का विशुद बिग्रह है यंतरादिक की प्रतिष्ठा के बाद कुनी के करकमलों से भगवान के बिग्रह की प्रतिष्ठा होगी उसमें सपतनीक प्रतनिधी श्री अनिल मिश्री जी रहेंगे जो अल्लेडी बैठे हुए अभी हाँ वणिल मिश्री जी चुगी मोदी को साथ दिन का टाइम नहीं है देश के प्रतिष्ठा के बिधी है वो माननी हमारे मोदी जी के करकमलों द्वारा होगी चुगी हमारे यहाँ शास्त्र का बिधान है कि राजा में देवताओं की प्रतिष्ठा है और भारत वरश के बरतमान की परिस्थिती में भले ही प्रजातंत्र है लेकिन मोधी राजा के पतपर विद्यमान है भले ही वो अपने को सेवक कहें और राजा के पतपर विद्यमान होने से सारे देवताओं के उपरतनिधी हैं देवताओं की उनमें प्रतश्था है और मैं त विश्ष्च में भारत अपने पुनह उस गवरव को और विशेष करके जो है सांस कृतिक के रूप में जो धर्म की प्रतिष्ठा है भारत का जगतगुरूत्व प्रतिष्ठित होगा तो लेकिन महराजे माना जाए कि अभी अनिल मिश्र जी कर रहे हैं सपतनिक यजमान वो अभी है लेकिन वही यजमानी वो प्रधान मंत्री जी को दे दें हाँ प्रधान मंत्री जी के आगमन पर जो इनका कार है विशेस जो सबसे प्रधान है एक बात और कही जा रही है कि जब भगवान राम की मूर्ति का जब प्रान पृतिष्ठा की जाएगी तो सबसे पहले कोई नहीं देखेगा, पहले खुद आईने में शीशे में भगवान राम को दर्शन कराये जाएगी उसकी शास्त्री बिधी है कि भगवान को पहले सारे वस्तुओं से असनान कराये जाता है उशदियों से असनान होगा जल से असनान होगा दूद घी दई से असनान होगा असनान की बिधी जब संपन होने लगेगी तो उससे पहले ही भगवान के आँख पर आटा लगा करके रहता है क्योंकि जो भोग लगाया जाता है भगवान को वो उनके आगे जो अरोगा जाता है उसमें सबसे प्रधान जो चीज है वो यह नेत्र नेत्रों से ही भगवान भोग लगाते हैं अर्चा उतार में भगवान के नेत्र से ही भोग लगता है तो इसलिए नेत्र को जब पूरी प्रतिष्ठा हो जाती है उसके बाद खोला जाता है। के थाल में अखंड फल लिये हुए अपने चाती पर वो सामने एक बड़ा विशाल दरपन लिये रहती है। उसके बगल में भगवती गव बच्छडे के साइद खड़ी रहती हैं। साइड से खड़े होकर के सुवरन की सलाका से पट्टी हटाने के बाद नेत्र खोला जाता है। और नेत्र के सिधे प्रभाव भगवान, वो सीशे पर पड़ता है कुमारी कन्या जो शक्ती स्वरूपा है, वो सारी शक्ती भगवान में आवे। अखंड फल माने अखंड देवता की प्रतिष्ठा हो, अनंत देवता गवों में हैं, वो गव भगवती में सारे देवताओं का जो की प्रतिष्ठा है वो भगवान के बिग्रह में आ जाए और वो वापस परावर्तित हो करके उस बिग्रह में आ जाए, सामान निब्यक्ती प तो वह खुद kajal लगाएंगे भगवान राम के उस बाले रूप की फोलने के बाद साइड से खड़े हो करके जो विधान है नेत्र खोलेंगे नेत्र खोलने के बाद उनके करकमलों से ही भगवान को संदर काजर लगाया जाता है कि जितने भी लोग आए भगवान के दिभ्य आपकी नजरों में भगवान राम का वो विग्रह, भगवान राम की उमूर्थी कैसी? जानकारी नहीं दे सकते हैं। जानकारी नहीं दे सकते हैं। हमने कोई प्रतरसन नहीं, कोई बाहर कोई उसके लिए स्वरूप नहीं दिया कि नहीं, आप आईए देखिए, हम अपने कर रहे हैं। बहुत धन्यवाद महराजी, तो हमारे साथ थे डॉक्टर राम नंद दास और हम एक बार फिर आपको दिखा दें, वो खास पूजन जो इस वक्त श्री राम यंत्र का इस वक्त हो रहा है। और 24 घंटे बाद, यानि कि कल ये यंत्र उस राम मंदिर के भीतर जाएगा, जहां पर उस विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा होनी है। और सामने बाल रूप है भगवान राम का, हलाकि ये श्वेत वर्ण है, लेकिन उन चुनिंदा मूर्तिकारों में से ही बनाया हुआ है, जिन्हें पहले इसकी जिम्मेदारी दी गई थी। तो हम आपको बाहर लिए चलते हैं कि किस तरीके की ये तैयारी इस वक्त आप देखेंगे। लेकिन यहाँ पर पिछले कई दिनों से और खास करके जो 16 तारीक है, 16 जनवरी से जब सूर्य उत्तरायन हुए तब कीरतन का पार्ठ, रामचरित मानस का पार्ठ, ये तमाम चीज़ें आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। तो कुल मिला करके इस वक्त बहुत ही खास पूजा इस वक्त चलती हुई दिखाई देंगी। यूपी तक के लिए कुमार अभिशेक आयोध्या।